ये कहानी एक आइलैंड को दिखाते हुए शुरू होती है। रात का वक्त था। वहाँ पर कुछ मछुआरे थे जो अपनी कश्ती में मछलियाँ पकड़ रहे थे। तभी वो आसमान से गिरते meteorites यानी टूटते हुए तारे को देखते हैं जो आकर समंदर में गिरा था। ये अब उस जगह पर जाते हैं। कश्ती के कैप्टन को ये लग रहा था कि शायद ये किसी तरह का कोई सिग्नल है, कोई शिप खतरे में है, किसी ने फ्लेयर गन चलाई है, कोई मदद के लिए बुला रहा है। जब कैप्टन का साथी उस जगह को देखने जाता है तो कोई चीज पानी से निकलकर उसे अपनी तरफ खींच लेती है। जब कैप्टन देखने आता है तो वहाँ पर उसे कुछ भी नहीं नजर आता सिवाय अपने साथी के खून के। इससे पहले वो कुछ करता उसे भी कोई चीज पानी में खींच लेती है। अंदर बैठे कैप्टन के बेटे को गड़बड़ लगती है। अब जब वो बाहर कुल्हाड़ी लेकर देखने जाता है तो किसी चीज ने उस पर भी हमला कर दिया था। यहीं पर सीन कट होता है। इसके बाद ये कहानी एक और छोटे आइलैंड और वहाँ पर रहने वाले लोगों पर जाती है। हम एक पुलिस ऑफिसर को देखते हैं जिसका नाम O'Shea था। वो हर वक्त नशे में रहा करता था। आज के दिन वो नई ऑफिसर को लेने जाता है। उसका नाम Lisa था। Lisa का इस आइलैंड पर कुछ दिन के लिए ट्रांसफर हुआ था। उसकी आदत काफी हंसी मजाक की थी, पर O'Shea रास्ते में उसे कोई बात नहीं करता। जब ये दोनों पुलिस स्टेशन पहुंच जाते हैं जहां पर Lisa की मुलाकात अपने हेड से होती है, वो Lisa को वेलकम कहते हैं। हेड कहते हैं कि कुछ दिन के लिए मैं काम के सिलसिले में बाहर जा रहा हूँ, इसलिए मुझे अपनी जगह एक पुलिस ऑफिसर की जरूरत थी, तो मुझे लगता है तुम काम अच्छे से संभाल लोगी। जाते हुए O'Shea अपने हेड से कहता है, क्या जरूरत थी नए ऑफिसर की, मैं था ना, मैं सब संभाल लेता। पर उसके हेड को उस पर जरा भी भरोसा नहीं था, क्योंकि हर वक्त O'Shea नशे में जो रहा करता था। इस आइलैंड की बंदरगाह पर दो मछुआरे दिखाए जाते हैं जो मछलियाँ पकड़ रहे थे। तभी उनमें से एक आदमी समंदर से अजीब सा creature पकड़ता है। जब उसका दूसरा साथी उसे देखने की कोशिश करता है तो वो creature उस पर पानी की तरह लिक्विड फेंकता है, पर वो लिक्विड किसी किस्म का जहरीला नहीं था। अब उस आदमी को ऐसा लग रहा था कि जैसे उसने कोई अजीब सा जानवर पकड़ा है जिसके उसे बहुत से पैसे मिल सकते हैं, इसीलिए वो आदमी उसे अपने साथ घर ले आया था। लाकर अपनी बाथ टब में डाल देता है ताकि वो पानी में जिंदा रह सके। वहीं पर दूसरी तरफ समंदर के किनारे कुछ लोगों को मरी हुई वेल मिलती है, जो काफी अजीब बात थी। O'Shea और Lisa छानबीन करने वहाँ पर जाते हैं। वहाँ पर पहले ही एक डॉक्टर मौजूद था जो मरी हुई वेल को चेक कर रहा था। वो इन्हें बताता है कि ये बहुत पहले से मरी हुई है, इसके जिस्म पर जो निशान है वो पत्थरों के टकराने से आई है। O'Shea को ये बातें काफी अजीब लग रही थी क्योंकि बहुत वक्त से वो इस आइलैंड पर रह रहा था और इससे पहले ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था। इसके बाद O'Shea एक आदमी के पास जाता है जो एक बिल्डिंग बनाने का काम कर रहा था। उसके पास बहुत बड़ी क्रेन मशीन थी। वो उस आदमी से कहता है कि तुम जाओ और जाकर समंदर के किनारे से मरी हुई वेल को उठा लो। ये आदमी अब ऐसा ही करता है, अपने साथियों को लेकर समंदर के किनारे जाकर उस मरी हुई वेल को उठा लेता है। सब लोग चले गए थे, इनका काम यहाँ पर खत्म भी हो गया था।
इनका कुछ सामान वहीं पर रह गया था। वो अपने साथी को जरूरी सामान लेने समंदर के किनारे भेजता है और खुद गाड़ी में बैठा उसका इंतजार करता है। जैसे ही उसका साथी वहाँ पर जाता है तो वहाँ पर वो अजीब से अंडे देखता है। इससे पहले वो सामान लेकर वापस जाता, कोई चीज समंदर से उसे भी अपनी तरफ खींच लेती है। अब वो आदमी जो गाड़ी में बैठा इंतजार कर रहा था अपने साथी को देखने जाता है, पर वहाँ पर कोई भी नहीं था। इसके बाद हम उस होटल को देखते हैं जहाँ पर Lisa रुकी हुई थी। यहाँ पर एक बार भी बना हुआ था जिसको हस्बैंड वाइफ चलाया करते थे और O'Shea अक्सर यहाँ पर शराब पीने आता था। वहाँ पर वही आदमी आता है जिसको अजीब creature मिला था। वो O'Shea को बताता है कि मुझे creature मिला है जिसकी कीमत बहुत ज्यादा है, उसे बेचकर मैं बहुत से पैसे कमाऊंगा। पर O'Shea को उसकी बात पर यकीन नहीं होता। वो सोचता है कि ये नशे में है, ऐसे ही बोली जा रहा होगा, मजाक कर रहा है मेरे साथ, क्योंकि O'Shea खुद नशे में था। उसी रात हम एक और आदमी को देखते हैं जो उसी आदमी का साथी था जिसने creature को पकड़ा था। वो अपने घर पर था। तभी उसके घर पर कोई आता है। अब जब ये दरवाजा खोलने जाता है तो एक आदमी को देखता है। ऐसा लग रहा था कि जैसे वो किसी चीज से लटका हुआ हो। उसके दोनों हाथ ऊपर थे। जब ये थोड़ा सा आगे जाकर देखता है तो कोई चीज उसे भी आसमान में खींच लेती है। उस आदमी की बीवी भी वहाँ पर थी जो ये सब कुछ देखकर बहुत घबरा गई थी। वो जल्दी से अपने घर का दरवाजा बंद करती है। उसने उस creature को देख लिया था जिसने इसके हस्बैंड को अपनी तरफ खींचा था। जी हाँ, वो ही खतरनाक creature था जो अब इंसानों को खा रहा था। पर ये कैसे और कहाँ से आया था, ये हमें कहानी में आगे जाकर पता चलेगा। अब वो औरत अपने घर में बहुत डरी हुई थी। उसको उसके हस्बैंड की चीखें सुनाई दे रही थी। उसकी नजर अपने घर की चिमनी पर जाती है। ये देखकर सोचती है वो creature वहाँ से भी आ सकता है। इससे पहले ये उसे बंद करती, creature उसे भी चिमनी के रास्ते से आकर खींच लेता है। उधर वही आदमी जिसको creature मिला था वो अपनी बाथ टब में जाकर देखता है तो वहाँ से वो creature गायब था। उधर सिर्फ उसका एक अंडा पड़ा था। ये जब चेक करने बाहर आता है तो कमरे में अजीब सा लिक्विड देखता है। वो creature दीवार से चिपका हुआ था जिसके बड़े बड़े टेंटिकल्स थे जो दिखने में बिल्कुल ऑक्टोपस की तरह लग रहा था। creature उस आदमी पर हमला करता है मगर वो उसको अपने पास से हटा देता है और मार भी देता है। सुबह को हमें दिखाया जाता है Lisa बार में काम करने वाली लेडी से O'Shea के बारे में पूछती है क्योंकि वो अब O'Shea को पसंद करने लगी थी। वो पता करना चाहती थी कि उसकी वाइफ है या नहीं, पर वो लेडी उसको बताती है कि उसकी वाइफ नहीं है, वो बिल्कुल अकेला रहता है। तभी थोड़ी देर बाद वही आदमी O'Shea और Lisa को कॉल करके बुलाता है जिसको creature मिला था। वो आदमी उसे मारकर लैब में लाया था। टेस्ट करने पर डॉक्टर कहता है कि आज तक मैंने ऐसी अजीब चीज नहीं देखी, ये काफी खतरनाक लगता है। वो creature को Grabber का नाम देता है। वो डॉक्टर उन्हें दिखाता है कि इस Grabber की बहुत लंबी जुबान है। ये creature सिर्फ पानी और खून पीता है। वो इनको इसका अंडा भी दिखाता है। ये सब कुछ जानने के बाद O'Shea को अब वेल वाला हादसा और creature वाली बात दोनों मिलती नजर आ रही थी। ये जल्दी से Lisa को लेकर समंदर के किनारे जाता है जहाँ पर उसी आदमी की गाड़ी खड़ी थी जिसको O'Shea ने मरी हुई वेल को उठाने भेजा था। O'Shea सोचता है वो ऐसे अपनी गाड़ी को नहीं छोड़ता। पास ही एक घर था। ये दोनों छानबीन करने वहाँ पर जाते हैं। ये वही घर था जहाँ कल रात creature ने हमला करके हस्बैंड वाइफ को मार दिया था। ये दोनों जब यहाँ पर छानबीन करते हैं तो वहाँ पर इन्हें फटे हुए कपड़े मिलते हैं। यहाँ पर भी इन्हें वैसी ही बदबू आ रही थी जैसी उस creature में से आ रही थी।
इन दोनों को शक हो गया था। ये उस घर की छत पर जाते हैं, जहाँ पर Lisa को उस आदमी का कटा हुआ सर मिलता है, जिसको creature कल रात उठा कर ले गया था। ये दोनों उसके कटे हुए सर को उठाकर लैब में ले आए थे, ताकि उसके बारे में कुछ पता चल सके। पर डॉक्टर कहता है, मैं ऐसे कुछ नहीं बता सकता कि इसको किसने मारा है, पर हाँ मुझे ये काम किसी खतरनाक जानवर का लग रहा है। तभी उधर वही आदमी आ जाता है, जिसने creature को पकड़ा था। वो इन दोनों को अपने साथ घर ले जाता है, जहाँ पर ये देखते हैं उस आदमी की बाथ टब बाहर गिरी हुई थी और दीवार में बहुत बड़ा सुराग भी था। मतलब जो अंडा उस creature ने वहाँ पर छोड़ा था, वो भी बड़े creature में तब्दील हो गया था। वो देखकर समझ गए थे कि बहुत बड़ा खतरा आने वाला है। इनको अब सारी बात समझ आ गई थी। Lisa कहती है कि कल रात जो हादसा हुआ, वो इन्हीं creature ने किया होगा, क्योंकि ये सिर्फ़ पानी में रह सकते हैं और कल रात बारिश हो रही थी, इसीलिए वो ज़मीन पर आया था और आकर उसने उस घर के लोगों को मार दिया। अब वो आदमी जो इन्हें अपने साथ लाया था, कहता है कि मैं जानता हूँ इन क्रिएचर्स की क्वीन कहाँ है, जो अंडे दे रही है। ये दोनों को एक गुफा में लेकर जाता है, जहाँ पर ये खुद तो नहीं जाता। अब Lisa और O'Shea दोनों अंदर जाते हैं। वहाँ पर इन्हें एक आदमी के कपड़े मिलते हैं। ये उसी मछुआरे के कपड़े थे जो हमने कहानी के शुरू में देखा था। मतलब उस वक्त उन मछुआरों की कश्ती पर हमला भी इन्हीं क्रिएचर्स ने किया था। इन्हें वहाँ पर ढूँढने में और कुछ तो नहीं मिलता, पर ये creature को जगा देते हैं। वो creature जागते ही इन पर हमला करने आ रहा था, मगर ये दोनों जल्दी से बाहर निकल आए थे। वो creature अभी भी गुफा में ही था, वो बाहर नहीं आता क्योंकि ये creature सूरज की रोशनी में बाहर नहीं निकल सकते थे। इसीलिए ये दोनों अब दोबारा से लैब में जाते हैं और Grabber creature की कमजोरी का पता करने की कोशिश करते हैं कि जिससे ये इसे मार सके। पहले ये उसे आग लगाते हैं, पर अचानक से पानी आने लगा था, जिससे Grabber दोबारा से ज़िंदा हो गया था और O'Shea के मुँह पर वही लिक्विड फेंक कर उसके सर पर चिपक जाता है। लेकिन किसी तरह ये उसे अपने सर से उतारता है। वो आदमी भी खड़ा ये सब देख रहा था जो यहाँ पर इसको लाया था। वो इनको बताता है कि Grabber creature ने मुझ पर इस तरह हमला किया था, इसने तो मुझे भी काट लिया था, पर उस दिन मैंने शराब पी हुई थी और ये मुझे काटते ही कमज़ोर सा हो गया। इसका मतलब ये है कि जो आदमी शराब का इस्तेमाल करता होगा, ये creature उन्हें नुकसान नहीं पहुँचा सकते। आज रात बहुत तेज तूफ़ान भी आने वाला था, इसलिए O'Shea और Lisa मिलकर प्लान बनाते हैं। वो बार वाले के पास जाते हैं और कहते हैं, देखो, आइलैंड पर रहने वाले लोग सभी खतरे में हैं, उन पर creature हमला करने वाला है, पर हम एक ही सूरत में उन्हें बचा सकते हैं अगर लोग ज़्यादा से ज़्यादा शराब पिएं, क्योंकि जिसके भी खून में alcohol शामिल होगी वो creature उन्हें नुकसान नहीं पहुंचाएगा। पर इस बात का पता किसी को भी नहीं चलना चाहिए, वरना लोग घबरा जाएँगे। वो बार वाला भी इनका साथ देने के लिए तैयार हो गया था। पहला टेस्ट ये Lisa पर करते हैं। Lisa O'Shea से कहती है, मैंने कभी भी शराब नहीं पी, लेकिन फिर भी ये उसे शराब पिला देते हैं। फिर ये लोग Lisa का खून निकाल कर टेस्ट करते हैं। ये उसके खून को creature के बच्चे को पिलाते हैं, जिसको इन्होंने लैब में कैद किया हुआ था। जैसे ही वो creature का बच्चा खून पीता है, मर जाता है। ये क्रिएचर्स की कमजोरी को जान गए थे। O'Shea और Lisa चर्च में जाते हैं। वहाँ पर जमा सभी लोगों को ये बार में आने का कहते हैं। मुफ़्त की शराब मिलने वाली है, इसीलिए सब बार में आ गए थे। रात को इन्हें creature का शिकार करना था। इनके पास जो कुछ भी था, ये उन चीजों को अपना हथियार बना लेते हैं। बाहर गाड़ी में Lisa और O'Shea बैठे थे, बाकी सभी बार में थे।
Lisa ने भी बहुत ज्यादा शराब पी ली थी, वो अपने होश में नहीं थी, इसीलिए O'Shea को सारी अपनी दिल की बात बता देती है कि वो उसे कितना पसंद करती है। उधर बार के अंदर सभी मौज मस्ती में गुम थे। तभी एक आदमी को वॉशरूम में जाना था, पर वॉशरूम के अंदर कोई था, इसीलिए वो बाहर आ जाता है। बाहर बहुत तेज बारिश हो रही थी, तभी वहाँ पानी की वजह से छोटे छोटे क्रिएचर्स आ गए थे जो उस आदमी पर हमला कर देते हैं। ये देखते ही Lisa और O'Shea उस आदमी को बचाने जाते हैं। इससे पहले कि वो उसे बचा पाते, वहाँ पर एक बड़ा Grabber creature भी आ गया था जो उस आदमी को खींचकर खा जाता है। ये देखकर Lisa और O'Shea अपनी जान बचाकर भागते हैं। जब ये दोनों अपनी गाड़ी में बैठते हैं तो Lisa परेशानी में गाड़ी के सायरन को ऑन कर देती है, जिस वजह से creature अब इनके पीछे था। वो इनकी गाड़ी पर चढ़ जाता है। वो गाड़ी को तोड़ने की कोशिश कर रहा था, पर ये मौका देखते ही जल्दी से बार के अंदर भागते हैं। बार में आते ही बार का मालिक O'Shea को बताता है कि सारी शराब खत्म हो गई है, हमें लेने दूसरी जगह पर जाना होगा जहाँ पर हम इस वक्त नहीं जा सकते। इसलिए O'Shea सबको ऊपर जाने का कहता है। सब पूछ रहे थे कि क्या हुआ ऐसा, क्यों जाए हम ऊपर, पर O'Shea अभी भी किसी को कुछ नहीं बताता। कोई नहीं जानता था कि बाहर कितनी बड़ी मुसीबत है। यहाँ पर वो डॉक्टर जो लैब में काम करता था उसने बहुत ज्यादा शराब पी ली थी, इसीलिए वो अपने होश में नहीं था। वो बाहर जाकर बड़े Grabber creature के सामने खड़ा हो जाता है और उसकी तस्वीर बनाने की कोशिश करता है, लेकिन creature उसे पकड़कर दूर फेंक देता है। बार के अंदर सबको इस बड़े खतरे के बारे में पता चल गया था। सभी अपनी जान बचाकर ऊपर की तरफ भागते हैं। O'Shea सबको यकीन दिलवाता है कि वो सभी महफूज हैं, उन्हें कुछ नहीं होगा। वो ये भी कहता है कि इस creature को शराब से नफरत है, इसीलिए वो किसी को कुछ नहीं करेगा। लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ा खतरा O'Shea खुद था, क्योंकि उसने शराब नहीं पी थी, इसलिए creature O'Shea के पीछे था। O'Shea अब नीचे जाने का फैसला करता है क्योंकि वो अपनी वजह से सबके जान खतरे में नहीं डाल सकता था। लेकिन यहाँ पर Lisa उसे एक आइडिया बताती है, कहती है कि देखो ये creature सूरज की रोशनी बर्दाश्त नहीं कर सकते, इसीलिए यहाँ पर जो कंस्ट्रक्शन साइट है मैंने उधर क्रेन मशीन को देखा है, हम उधर जाएंगे, इस creature को पकड़कर उस मशीन से रोके रखेंगे और जैसे ही सुबह होगी ये creature खत्म हो जाएगा और इसके अंडे भी। O'Shea को Lisa का आइडिया पसंद आता है, पर O'Shea की गाड़ी की चाबियां नीचे ही रह गई थी। Lisa अब हिम्मत करती है और चाबियां लाती है। नीचे बहुत सारे creature के बच्चे थे। Lisa और O'Shea उसी जगह पर जाते हैं। creature भी इनके पीछे था क्योंकि वो अब O'Shea का शिकार करना चाहता था। O'Shea उस जगह पर पहुंचकर पेट्रोल के ड्रम देखता है। वो creature को अपनी तरफ बुलाता है ताकि जैसे ही ये उसकी तरफ आए ये उसे जला दे, लेकिन वो creature इसे अपने टेंटिकल से नीचे गिरा देता है। वो जैसे ही उस पर हमला करने वाला था वहाँ पर Lisa क्रेन मशीन उस पर गिरा देती है। creature वहीं पर फंस गया था। फिर वो O'Shea को बचाती है। वहाँ पर ये एक शराब की बोतल खोलती है ताकि थोड़ा सा एंजॉय कर सके। तभी creature का एक टेंटिकल आकर O'Shea को पकड़ लेता है। वो उसे खाने ही वाला था, लेकिन उसके हाथ में शराब की बोतल थी जिसको वो उस creature पर फेंक देता है, इसीलिए वो creature O'Shea को छोड़ देता है। Lisa फ्लेयर गन लेकर पेट्रोल के टैंक्स पर चलाती है। उस फ्लेयर गन के लगते ही वहाँ पर बहुत बड़ा धमाका होता है जिसमें वो creature भी मर गया था। आखिरकार इन्हें उस बड़े Grabber creature से छुटकारा मिल ही गया था। सुबह होते ही Lisa और O'Shea वापस अपने घर आते हैं। दोनों एक दूसरे को अपने दिल की बात बताते हैं। ये दोनों तो मिल गए थे, पर उस बड़े खतरनाक creature ने न जाने कितने लोगों की जान ली थी। और इसी के साथ Grabber खतरनाक creature की कहानी यहीं पर खत्म हो जाती है।